हेलो दोस्तों, आज का यह वीडियो मौर्यकालीन प्रशासन व्यवस्था के ऊपर दूसरा पार्ट है और इससे पहले वाले पार्ट में हम लोगों ने मौर्यकालीन प्रशासन व्यवस्था के ऊपर प्रांतीय प्रशासन व्यवस्था, न्याय व्यवस्था, त्रिस्तरीय न्याय प्रणाली और उद्योग न्यायालय के बारे में पढ़ा। अगर अभी तक आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आज के यह वीडियो में मौर्यकालीन प्रशासन व्यवस्था के ऊपर मौर्य काल की अर्थव्यवस्था में कर प्रणाली, कृषि और मुद्रा के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मौर्यकालीन प्रशासन व्यवस्था में कर प्रणाली के बारे में देखते हैं। देखिए, मौर्य काल में प्रशासन की बागडोर चलाने के लिए 20 प्रकार का कर वसूला जाता था। उसमें से पहला है दुर्ग कर, दूसरा है राष्ट्र कर, तीसरा है सीता कर, चौथा है भाग कर, पांचवा है रज्जु कर, छठवां है निष्क्रमय कर, सातवां है बलि कर, आठवां है विष्टि कर, नौवां है कर, दसवां है हिरण्य कर, ग्यारहवां है प्रणय कर, बारहवां है पिंड कर, तेरहवां है पथी कर, चौदह है वाजी कर, पंद्रहवां है कोष्टयम कर, सोलहवां है वितित कर, सत्रहवां है सेना भक्तम कर, अठारहवां है शुल्क कर, उन्नीसवां है हीन भनक कर और बीसवां है पार्श्व कर। चलिए मैं सब सभी कर का अर्थ बता देता हूं कि किन किन कर का किन किन क्षेत्रों में वसूला जाता था। देखते हैं सबसे पहले दुर्ग कर। देखिए, दुर्ग कर को कहा जाता है आबकारी कर, यह शराब के ऊपर वसूला जाता था। दूसरा है राष्ट्र कर, यह यातायात के लिए वसूला जाता था। तीसरा है सीता कर, इसे भूमि कर कहा जाता था और यह सरकारी भूमि से वसूला जाता था, सरकारी भूमि के ऊपर वसूला जाता था। चौथा है भाग कर और यह निजी भूमि के ऊपर वसूला जाता था। जो किसान निजी भूमि रखते थे, खुद की भूमि रखते थे, उसके ऊपर वसूला जाता था। और सीता कर सरकारी भूमि के ऊपर वसूला जाता था। पांचवा है रज्जु कर। देखिए, रज्जु कर भूमि माप कर है। छठवां है निष्क्रमय कर और यह निर्यात कर है। सातवां है बलि कर और यह धार्मिक कर है, धार्मिक क्रियाकलापों में यह कर वसूला जाता था। आठवां है विष्टि कर और इसे कहा जाता था बेगार कर। फिर नौवां है कर और यह बागानी कर या बागानी के ऊपर वसूला जाता था। दसवां है हिरण्य कर और यह नगद कर कहा जाता है, जिसे सेल टैक्स जो आज के डेट में बोलते हैं, हिरण्य कर कहा जाता है। देखिए, ग्यारहवां है प्रणय कर और यह धन संकट के लिए वसूला जाता था। कभी भी आपातकालीन स्थिति में राज्य को कभी धन की आवश्यकता पड़ी तो इसी कर से लिया जाता था। बारहवां है पिंड कर और यह सामूहिक कर होता था, पूरे गांव के गांव के ऊपर यह कर लगाया जाता था। तेरहवां है पथी कर और यह इसे कहा जाता है अतिरिक्त कर। चौदह है व्याजी कर और यह वाणिज्य के ऊपर वसूला जाता था। पंद्रहवां है कोष्टयम कर और इसे जलाशय कर भी कहा जाता है। जल के ऊपर यह कर वसूला जाता था, जलाशय कर, कोष्ठयम कर, जलाशय कर। फिर सोलवा है वितित कर, इसे कहा जाता है पशु रक्षा कर, पशुओं की रक्षा के ऊपर यह कर वसूला जाता था। सत्रहवा है सेना भक्तम कर, इसे सेना कर या सुरक्षा कर कहा जाता था, पब्लिक की सुरक्षा के लिए यह कर वसूला जाता था। अठारहवा है शुल्क कर, या इसे ही कहा जाता है सीमा कर। देखिए, सीमा से आने जाने वाले या सामान का आवाजाही करने वालों के ऊपर यह कर वसूला जाता था। उन्नीसवां है हीन भनक कर, और यह कर पशुओं द्वारा राजकीय नुकसान का हर्जाना लेने के लिए यह कर वसूला जाता था। फिर बीसवां है पार्श्व कर, इसे व्यापार कर भी कहा जाता है और यह कर व्यापारियों से वसूला जाता था। फिर देखते हैं मौर्यकालीन प्रशासन व्यवस्था में कृषि। देखिए, मौर्यकालीन प्रशासन व्यवस्था में सर्वाधिक आय भूमि कर से होता था और भूमि कर को सीता कर कहा जाता है। देखिए, सीता कर में क्या होता था कि सरकारी भूमि सरकारी भूमि को किसानों को खेती के लिए दिया जाता था और उनसे कर वसूला जाता था। तो देखिए, सीता कर में उपज का एक बटे छह भाग कर के रूप में वसूला जाता था और मौर्य काल में सर्वाधिक उत्कृष्ट फसल धान थी, सबसे ज्यादा धान पैदा होता था और सबसे कम गन्ना पैदा होता था, इसलिए ये उस समय की सर्वाधिक उत्कृष्टतम फसल था धान और निम्नकृष्ट फसल था गन्ना। देखिए, उस समय दो प्रकार की कृषि भूमि थी, पहला सीता भूमि जिसका अर्थ है सरकारी भूमि और जिसके अध्यक्ष को सीता भूमि अध्यक्ष कहा जाता था, और दूसरा है अदेव भातृक भूमि। फिर देखते हैं मुद्रा। देखिए, मौर्य काल में भारत में मुद्रा प्रणाली की शुरुआत मौर्य काल से ही माना जाता है और इस समय ही सिक्कों का प्रचलन मौर्य काल से ही प्रारंभ हुआ। मौर्य काल में ही मुद्रा का प्रचलन प्रारंभ हुआ और सिक्कों का प्रचलन भी मौर्य काल से ही माना जाता है। दो प्रकार के सिक्के मौर्य काल में प्रचलित हुए, पहला चांदी का सिक्का, दूसरा तांबा का सिक्का। और इसमें भी चार प्रकार के चांदी के सिक्के थे, जैसे कि कर्षापर्ण, पर्ण, पाद और अष्टभाग। और चार प्रकार के तांबे के सिक्के भी यूज में लाए जाते थे। पहला है माशक, फिर दूसरा अर्धमाशक, तीसरा काकड़ी और चौथा अर्ध काकड़ी। इस प्रकार चार प्रकार के चांदी के सिक्के और चार प्रकार के तांबा के सिक्के यूज में लाए जाते थे। तो इस वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा मौर्यकालीन प्रशासन व्यवस्था में कर प्रणाली, कृषि और मुद्रा के बारे में। मौर्यकालीन प्रशासन व्यवस्था के ऊपर एक पार्ट और आएगा जिसमें हम लोग सभी जो बचा हुआ टॉपिक है उसको कंप्लीट करेंगे। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल Hindi Voice को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।